झारखंड के जामताड़ा और विद्यासागर के बीच एक ट्रेन कई लोगों पर चढ़ गई, जिससे बड़ा हादसा हो गया। डाउन लाइन से भागलपुर-यशवंतपुर ट्रेन गुजर रही थी। इसी दौरान पटरी के किनारे बिछी गिट्टी के धूल को देख चालक को लगा कि ट्रेन में आग लग गई है और धुआं निकल रहा है। ट्रेन में आग लगने की अफवाह जैसे ही उड़ी, चालक के गाड़ी रोकते ही यात्री ट्रेन से उतरने लगे। तभी रॉन्ग साइड से कूदने की वजह से आसनसोल से जसीडीह की ओर जा रही ई एम यू पैसेंजर ट्रेन की चपेट में कई यात्री आ गए। इस भयावह हादसे में कई लोगों के घायल होने की खबर है, जबकि दो शव बरामद किए गए हैं। मृतकों के पास मिले आधार कार्ड की मदद से दोनों शवों की शिनाख्त कर ली गई है। देर रात तक रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहा। मौके पर जुटी हादसे के चश्मदीदों की भीड़ इस भयावह ट्रेन हादसे का मंजर बयां करती रही। स्थानीय लोगों के अनुसार कालाझरिया के पास भागलपुर-यशवंतपुर ट्रेन से जिस वक्त यात्रियों की भीड़ अफरा तफरी में कूद रही थी, पटरी घुमावदार होने की वजह से यहां दूसरी ओर से आ रही आसनसोल झाझा ई एम यू की रफ्तार काफी कम हो गई थी। यही वजह रही कि ट्रेन से उतरे सैकड़ों यात्रियों ने कूदकर अपनी जान किसी तरह बचा ली, वरना हादसे में दर्जनों लोगों की मौत होनी तय थी। घटनास्थल पर मची अफरा तफरी के बीच दो बैग मौके पर फेंके मिले, जबकि दर्जनों लोगों के चप्पल, जूते और बोतल बेतरतीब बिखरे थे। शव इस कदर शत विशत हो चुके थे, पटरियों पर दूर दूर तक खून के धब्बे मिले। आर पी एफ की टीम ने दोनों बैगों को सुरक्षित रखवा दिया। वहीं मामले की जांच के लिए तीन सदस्यीय जे ए जी समिति का गठन किया गया।